पंद्रह बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं। एक ही सेंटर में ऐसा क्या हुआ कि सारे मेधावी छात्र वहीं पर ही आ गए और आठ बच्चों के टॉप आ गए। एक नंबर बांटा, दो नंबर बांटे, पचास नंबर बांटे, सौ बांटे या सात सौ बीस ही बांट दिए। इतने सारे इत्तेफाक एक साथ होना नॉर्मल तो नहीं है। हम तो चाहते हैं देखिए कि हम गलत साबित हों ताकि किसी बच्चे का भविष्य खराब नहीं हो।
नमस्कार, Rajasthan coverage में आपका स्वागत है। आज हम पहुँचे हैं ई सरल और यहाँ पर हमारे साथ शारंग सर हैं जो लगातार बच्चों के साथ जुड़े रहते हैं और आज हम इनके पास मुद्दे पर आए हैं कि जो neet 2024 में जो रिजल्ट आया है, जिस प्रकार से NTA द्वारा जो रिजल्ट घोषित किया गया है, कहीं ना कहीं उसमें बच्चों को भी कहीं ना कहीं धांधली नजर आ रही है। अब देखना यह है कि इस रिजल्ट में जिस प्रकार से मार्क्स दिए गए उस पर सर का क्या कहना है।
भाई देखिए, हर साल की बात करें अगर अपन, भाई इस साल जो कुछ घटनाएँ घटी हैं, छह से सात ऐसे बिंदु हैं जो शायद आज तक नहीं हुए कभी भी, लेकिन इस साल हुए हैं। सबसे पहली बात तो ये हुई कि भाई जो 720 का पेपर होता है, 720 में 720 पिछले साल दो बच्चों के, हद से जैसे देखें पास्ट में जाके देखें तो दो से तीन बच्चों के आते थे। इस साल सड़सठ, सिक्सटी सेवन बच्चों के 720 में से 720 आना, ये खुद एक प्रश्न उठाता है कि भाई 720 मार्क्स कैसे आ गए। भाई पेपर जो है, हम सब शिक्षक लोगों ने भी सबने ये बोला भाई पेपर इतना आसान तो नहीं था कि एकदम से ही तीन से सड़सठ बच्चों के 720 में 720 आ जाए। सबसे बड़ी बात इसमें क्या हुई कि जब सबसे पहले पता पड़ा, दूसरा नंबर का जो बिंदु है कि कुछ बच्चों के 718 और 719 मार्क्स आए। लोगों ने बोला ये 718 719 तो आ ही नहीं सकते भाई, या तो 720 आएंगे या 716 आएंगे। तो उसका जस्टिफिकेशन NTA से मांगा गया। तो एक छोटा सा सर्कुलर प्रेस रिलीज के नाम पर आया कि ग्रेस मार्क्स मिले हैं।
सर, ये ग्रेस मार्क्स किस प्रकार से, जैसे बच्चों ने बोल दिया कि आ, हम थोड़ी लेट हो गए या हमारे थोड़ा सा पेपर गलत आ गया, तो कहीं ना कहीं जो बच्चे थे जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे थे, जो पढ़ाई में भी अच्छे थे, वो कहीं ना कहीं पीछे दिख रहे हैं इसमें।
देखिए, ये ग्रेस मार्क्स की जो बात टाइम के चक्कर में है, ये आज तक पहले कभी देखा नहीं गया और ना ही एग्जाम तक और ना ही इनके प्रेस रिलीज तक बच्चों को पता था कि ऐसा भी कोई प्रावधान है। कुछ बच्चों ने जिन्होंने रिपोर्ट कर दी या जिन्होंने कोर्ट में केस कर दिया, उनको ग्रेस मार्क्स दे दिए गए। किस बेसिस पे दिए गए? क्वेश्चन के बेसिस पे नहीं कि उनका टाइम वेस्ट हुआ। और वो टाइम वेस्ट का भी जस्टिफिकेशन जो दिया गया कि भाई सीसीटीवी कैमरा से देखकर कि भाई ये इनकी राइटिंग स्पीड क्या है, भाई कैसे पता करा। तो पहले लोगों को लग रहा था कि 718 और 719 दो बच्चों को ही ग्रेस मार्क्स मिले होंगे। तो सवाल उठाया कि भाई ग्रेस मार्क्स कैसे दिए, क्योंकि सबके लिए शॉकिंग था ये यार ये तो पहली बार हो रहा है। बच्चे बोल रहे हैं NEET में हमें ना चार सब्जेक्ट हो गए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और चौथा है ग्रेस मार्क्स। कौन किससे डॉक्टर बन रहा है कुछ पता नहीं है। जब बाद में प्रेस रिलीज आई इतना हंगामा होने के बाद में, तो उसमें पता पड़ा पंद्रह बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं, सिर्फ दो नहीं है वो। और अभी भी ये किसी को नहीं पता है, जिसकी हर जने को जानने का राइट है, बच्चे भी ये डिमांड कर रहे हैं कि भाई वो जो पंद्रह बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए हैं, कितने कितने ग्रेस मार्क्स दिए हैं।
सर इसमें कहीं ना कहीं ये चीज़ सामने भी देखने को मिल रही है कि जो बच्चे थे उनमें जो सरनेम पीछे लगता था वो सरनेम नहीं लगा हुआ, सिर्फ बच्चे वो आ रहे हैं।
हाँ। हाँ, इसमें दो पहलू और हैं। पहले मैं आपको ग्रेस मार्क्स की बात बताता हूं। जो खुलासा नया हुआ था कि जो प्रेस रिलीज आई थी इनकी कि छह बच्चे 720 के जो थे वो ग्रेस मार्क्स वाले बच्चे थे। मतलब कुछ बच्चे ऐसे भी ऐसे 718 719 नहीं, जिनको ग्रेस मार्क्स के थ्रू 720 तक पहुंचाया गया है। और जो आपने मुद्दा उठाया, अब आठ बच्चे जो पूरे में से पूरे मार्क्स लेके आए हैं या सौ में जो लेके आए हैं रैंक, वो एक ही सेंटर से निकले हैं। इसकी प्रोबेबिलिटी गणित में भी जाए तो बहुत कम है कि भाई एक ही सेंटर से, भाई देश भर में आठ चार हजार आठ सौ सेंटर्स थे, उसमें से एक ही सेंटर में ऐसा क्या हुआ कि सारे मेधावी छात्र वहीं पर ही आ गए और आठ बच्चों के टॉप आ गए। और उनकी अगर अपन लिस्ट देखें, उनमें एक बात और कॉमन मिलती है, उन आठ में से छह या सात बच्चों में किसी का भी सरनेम लिखा हुआ नहीं है। दूसरी बात, 718 719 के रोल नंबर्स भी उन्हीं सेंटर्स के आसपास वाले सेंटर से हैं, तो 720 के छह बच्चे भी उसी सेंटर से आते हैं, 718 ग्रेस मार्क्स भी उसी सेंटर से आते हैं, 719 भी उसी सेंटर से आते हैं या आसपास के सेंटर से आते हैं। तो सारे इत्तेफाक एक ही जगह से होना ये डाइजेस्टेबल नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, NTA इस बात का जवाब क्यों नहीं दे रहा है कि जो पंद्रह बच्चे हैं उनको कितने कितने ग्रेस मार्क्स बांटे, एक नंबर बांटा, दो नंबर बांटे, पचास नंबर बांटे, सौ बांटे या सात सौ बीस ही बांट दिए। तो अगर मान लीजिए मैंने बीस मिनट ही पेपर दिया और मैंने बोल दिया कि मेरे साथ तो गड़बड़ हो गई, लेकिन मैं तो बहुत बढ़िया स्टूडेंट था, लाओ मेरे को 600 नंबर ग्रेस मार्क्स, तो क्या मुझे 600 नंबर ग्रेस मार्क्स दे देंगे? तो भाई अब 120 नंबर आ रहे थे मेरे, 600 मार्क्स ग्रेस मार्क्स मिल गए और बन गया मैं डॉक्टर। इसका प्रभाव जो बच्चे, मैं आपको एक बहुत बड़ी बात बताता हूं, पिछली बार जो 600 नंबर थे उस पर अट्ठाईस हजार रैंक थी, इस बार 600 नंबर पे अस्सी हजार रैंक गई है, अस्सी हजार। 600 मार्क्स वाला बच्चा, 610 मार्क्स वाला बच्चा गर्व के साथ पिछले साल बोलता था मैं डॉक्टर बनाऊं। इस बार साढ़े छह सौ वाले बच्चे को भी अता पता नहीं है कि मैं डॉक्टर बन पाऊंगा क्या, जो इतनी मेहनत करके साढ़े छह सौ नंबर लाया उसके भविष्य में भी प्रश्न चिन्ह आ गया है कि क्या मैं भी डॉक्टर बन पाऊंगा क्या।
कहीं ना कहीं एक साथ इतने मार्क्स आना, और आप देख सकते हैं देश के अंदर क्या इतने कॉलेज हैं।
साहब 67 जो 720 आए उन उनको ही देश का जो नंबर वन कॉलेज है एम्स दिल्ली, वो मिलने में प्रश्न चिन्ह आ गया है। अब एम्स के पास भी ये प्रश्न आएगा कि अगर ये चीज वैलिड होती है तो इनमें से किसको एडमिशन दे किसको ना दे, क्योंकि NTA ने तो सबको first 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 rank दे दी है।
ये पहली बार इस तरह का ये आ रहा है सामने।
पहली बार इस तरह से आ रहा है, ये कभी आज तक नहीं हुआ है। प्लस सबसे बड़ी बात क्या है, हाई कोर्ट ने, माननीय हाई कोर्ट ने अभी जो एक दिल्ली के कलकत्ता के हाई कोर्ट ने जो अभी इसके रिस्पॉन्स में दिया है कि कि भाई ये समझाओ एक तो एफिडेविट में दस दिन के अंदर अंदर में, दूसरा कि भाई काउंसलिंग का आउटकम जो फैसला आएगा ना उस पर मान्य होगा। वो इसमें उस बच्चे की क्या गलती है जिसने ईमानदारी से पूरा का पूरा पेपर दिया है। और भाई इसमें जो बच्चे प्रश्न पूछ रहे हैं कि भाई पेपर इतना तो सिंपल नहीं था कि 67 बच्चों के 720 आ जाएं। और इसमें एक मुद्दा और है, जब आपको अगर लगता है कि इतने मेधावी छात्र हो गए हैं तो ऐसा पेपर क्यों बनाना जिसमें 67 बच्चों के 720 में 720 आ जाए। और सबसे जो प्रश्न चिन्ह की बात आ रही है वो है ग्रेस मार्क्स की। इस पे कोई, ये बिल्कुल काला डब्बा की तरह से हो गया, किसी को नहीं पता किस बच्चे को कितने ग्रेस मार्क्स मिले हैं।
तो कहीं ना कहीं सर ये ग्रेस मार्क्स जिस प्रकार से दिए गए हैं और कहीं ना कहीं जो बच्चों का सवाल आ रहा है कि बिना जो सरनेम वाले बच्चे बैठे, तो कहीं ना कहीं आपको लग नहीं रहा कहीं कहीं इसमें कहीं झोल हो रहा हो?
बिल्कुल इसमें मतलब इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर होना चाहिए। दो बातें और हैं भाई, चार तारीख को, चार मई को ऐसी खबरें थी कि सोशल मीडिया पे paperleak हो गया है, लेकिन उसकी जांच किसी प्रॉपर एजेंसी, सीबीआई वगैरह ऐसी जो प्रॉपर इसके लिए एजेंसी नियुक्त होनी चाहिए, वो नियुक्त करके इसकी जांच होनी चाहिए कि चार तारीख को ये पेपर तो नहीं आ गया था। एक बार सोशल मीडिया पे आने के बाद में कहाँ कहाँ वायरल हुआ और क्या वो एक्चुअल पेपर आया भी नहीं आया था, वो आप कंपेयर कर लीजिए, एविडेंस मिल जाएंगे उसको चार तारीख को ये पेपर आया था।
तो कहीं ना कहीं वो जो पेपर आउट दिख रहा था बच्चों ने जो डाले थे सोशल मीडिया पर, कहीं ना कहीं उसके बारे में भी जांच अभी तक नहीं की गई है।
इस नहीं है उसकी कोई प्रॉपर जांच का एविडेंस तो नहीं आया है NTA की तरफ से कि भाई ये पूरी जांच इस एजेंसी ने करी है।
NTA ने रिजल्ट निकालने में भी जल्दीबाजी करी इस बार।
एंड ये ये एक और बात है भाई, हर साल देखा गया है कि रिजल्ट जनरली टाइम पे आता है। इस बार चौदह जून को आना था, चार जून को अकस्मात एकदम से रिजल्ट आ गया। चार जून को जब देश में चुनाव के नतीजे आ रहे थे उसी समय पर ये नतीजे आए, तो ये भी एक बड़ी बात आ रही है कि भाई इतनी क्या जल्दी थी और वही तारीख क्यों चुनी गई जब पूरा देश दूसरे नतीजों में बिजी था। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, इसका इसका जवाब और सबसे बड़ी बात तो इस मतलब जो ट्रांसपेरेंसी जो अपने भारत के एजुकेशन सिस्टम में जो रखनी चाहिए ना, उस पर प्रश्न चिन्ह आ रहे हैं। बच्चों का भरोसा उठ रहा है कि भाई हम अगली बार आप कितने नंबर लाएं, 680 नंबर पे भी क्या मुझे मेडिकल कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा।
सर कहीं ना कहीं जो पेरेंट्स हैं, आप बच्चों के बीच में रहते हैं, बच्चों के पेरेंट्स भी आपसे जुड़ाव है, तो कहीं ना कहीं आपका फ़ोन तो ज़रूर आए होंगे कि इस तरह के हमारे पास मार्क्स आए हैं, क्या हम इस प्रकार से मार्क्स में बच्चों को किन के कॉलेज में जाएंगे?
बिल्कुल साहब, अब ये बिल्कुल इतने पेरेंट्स के फ़ोन आते हैं कि हमारे बच्चे के 630 640 आ रहे हैं, अब हम क्या करें, इन मार्क्स को अच्छा माने, क्या कुछ मिलेगा क्या। अब उन सब के जवाब इतने सहनशील हैं कि उनका भी भविष्य जो है ना अंधकार में हो गया है।
अंधकार में क्या लगता है सर, जिस प्रकार से देश के नौजवान हैं और लगातार इसके लिए मेहनत करते हैं, मेडिकल की परीक्षा पास करते हैं और डॉक्टर बनते हैं, आज उनके साथ इस प्रकार की जो NTA द्वारा किया गया है वो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि उन बच्चे का भविष्य अंधकार में गया?
भाई देखिए, इसमें सबसे पहली चीज़ क्या है कि जो भी चीज़ आप करिए ना, अपना विश्वास बनाए रखने के लिए बिल्कुल उसको ट्रांसपेरेंट करना चाहिए। आज एक एक डिटेल आपके पास है, क्योंकि मार्क्स आपने बांटे हैं कि किस बच्चे को कितने कितने मार्क्स बटे। प्लस इसका भी उत्तर देना चाहिए कि बाकी बच्चे जिनका टाइम वेस्ट हुआ, जो रिपोर्ट नहीं कर पाए, जिनको ग्रेस मार्क्स नहीं मिले, उनका क्या होगा। तो ये सारे पहलुओं को बहुत गंभीरता से आंसर करना चाहिए इसका, क्योंकि बच्चे बहुत मेहनत करके इस परीक्षा के लिए तैयारी करते हैं। पाँच पाँच छः छः ड्रॉप लेते हैं बच्चे, पाँच पाँच छः छः साल की तैयारी करते हैं, और उसके बाद जब ये पता पड़ता है कि इस नंबर पे भी कॉलेज नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए बहुत बड़ी निराशा की बात है,
तो कहीं ना कहीं सर मानने को यह है कि 67 स्टूडेंट है और 720 720 नंबर उनको मिले हैं, तो ये कहीं ना कहीं झोल
बहुत बड़ी बात है। मतलब इसमें देखिए, ये ये सारी चीज़ें नॉर्मल तो नहीं हो सकती, इतने सारे इत्तेफाक एक साथ होना नॉर्मल तो नहीं है। हम तो चाहते हैं देखिए कि हम गलत साबित हों ताकि किसी बच्चे का भविष्य खराब नहीं हो, लेकिन NTA को चाहिए कि as a citizen of India, Bharat के नागरिक के तरह से बच्चों के बिहाफ पे, इतने सारे बच्चों के बिहाफ पे जिनका भविष्य NTA के ऊपर निर्भर करता है, उनकी तरफ से एक चीज़ का अधिकार हम रखते हैं कि हमें पारदर्शिता से सारी चीज़ें बताई जाएं कि क्या हुआ और कैसे कैसे सारी प्रक्रिया करी गई, किस किस को कैसे कैसे नंबर बांटे।
बच्चों ने सर जो ये मुद्दा उठाया, कहीं ना कहीं बच्चों ने इस पर कुछ प्रतिक्रिया दी है?
बच्चों की तो इतनी प्रतिक्रिया आ रही है कि वी वांट जस्टिस. भाई बच्चों का अधिकार है, साल भर वो बच्चा जिसके माँ बाप अपना पूरे ज़िंदगी भर की कमाई लगा के इस परीक्षा की प्रिपरेशन कराते हैं, जो बच्चों का सपना होता है, उसके साथ इस तरह से खिलवाड़ तो नहीं हो सकता। ये तो बराबर खिलवाड़ है कि किसी को ग्रेस मार्क्स मिल गए, किसी को पता ही नहीं है। मतलब सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट की दुहाई दी जा रही है उसमें ये चीज़ थी कि ग्रेस मार्क्स मिलते अगर क्वेश्चन गलत होता, बोनस होता, लैंग्वेज में दिक्कत होती, या किसी आ, किसी और सर्कमस्टेंसेस में मिल सकते हैं, ऐसी कुछ लाइंस उसमें लिखी हुई हैं। अब उसी को यूज करते हुए कैसे ग्रेस मार्क्स दिए, उस पर ट्रांसपेरेंसी तो बनती है। मतलब ये तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है। देखिए ये बच्चों को जानने का अधिकार है कि जिस परीक्षा में हम बैठे हैं उसमें कैसे नंबर बांटे गए। तो एक ही अनुरोध है हमारा कि भाई NTA जल्द से जल्द इस कंफ्यूजन को दूर करे, ताकि बच्चे जो इतनी अभी स्ट्रेस में हैं कि हमारा क्या होगा, वो स्ट्रेस उनकी दूर हो, उनको आगे का रास्ता तो दिखे कि क्या करना है। क्योंकि देखिए कोई भी कदम, कोई भी फैसला आता है तो वो बच्चों को किसी ना किसी तरह से इम्पैक्ट करेगा।
तो बच्चों को उसके लिए तैयार होने के लिए भी समय चाहिए। तो ये सारी चीज़ें एज अर्ली एज पॉसिबल, जल्द से जल्द प्रेस रिलीज के थ्रू बच्चों के सामने आनी चाहिए।
सर, जो बच्चों ने एग्ज़ाम दिए हैं उनको आपकी तरफ से क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि वो बच्चे कहीं ना कहीं उनके दिल दुखे होंगे कि आज हम इतने मार्क्स लेकर आए हैं और हमारे सामने बैठा हुआ व्यक्ति जिसने नहीं किया उसको ग्रेस मार्क्स ज़्यादा मिल गए।
ये बहुत, मतलब ये बहुत सोचने वाली बात है। तो उन बच्चों के लिए मैं यही बोलना चाहूँगा, बच्चों हमें जस्टिस लेना है पर बिल्कुल शांति से काम लेना है। और जो लीगल तरीके से काफ़ी सारे लोग भारत में, हम लोग भी NTA को लेटर्स वगैरह भेज रहे हैं, सब चीज़ें प्रक्रिया चल रही हैं, तो उस प्रक्रिया को फॉलो करते हुए इस मुहिम को आगे बढ़ाते हैं, पर सब कुछ शांति तरीके से बिल्कुल वैसे फॉलो करके करना है हमको। कुछ भी हो ना, हम लोग तुम्हारे साथ में हैं, तुम चिंता मत करो यार। जस्टिस की मांग के लिए दिन रात एक करके रख रखा है, जो भी चीज़ें होंगी मिलकर करेंगे बच्चों, कोई इसमें कोई कहीं से कहीं तक भी कोई कसर नहीं रखी जाएगी। बिल्कुल इसको जो कहते हैं ना लीगल तरीके से इसको परस्यू किया जाएगा, बिल्कुल ठंडे दिमाग से। और इन सारी चीज़ों में मतलब ये एक्सपेक्टेशन है कि भाई <clears throat> जल्द से जल्द निर्णय आए और बच्चे उससे सेटिस्फाई हों, पूरी चीज़ ट्रांसपेरेंसी आए। तो बच्चों अपन मिलकर इस मुहिम को आगे बढ़ाएंगे।
दिन भर की सारी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Rajasthan coverage को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप रहे अपडेटेड हमेशा।